हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप? आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बैगन से बनने वाली बहुत ही अलग तरह की सब्ज़ी। झटपट से बन जाती है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगती है। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। बैगन की इस टेस्टी सब्ज़ी को बनाने के लिए देखिए मैंने दो आलू लिए हैं और उसको इस तरह से बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहे तो छोटे छोटे टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं, पर बैगन की सब्ज़ी में थोड़े इस तरह से बड़े बड़े टुकड़े खाने में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इसलिए मैंने इसे थोड़े से बड़े टुकड़ों में काटा है और इस तरह से पानी में डाल के रख दिया है जिससे ये काले ना पड़े। और चलिए अब हम आगे की तैयारियाँ करते हैं। नेक्स्ट मैंने एक कटोरी ली है, उसमें डाला है यहाँ पे थोड़ा सा पानी लगभग आधा कप के करीब ये पानी है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। आधा चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्ची का पाउडर, आप चाहें तो यहाँ कश्मीरी मिर्च भी ले सकते हैं। और आधा चम्मच के करीब मैंने डाला है यहाँ धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सौंफ का पाउडर, ये भी आधा चम्मच के करीब लिया है मैंने। और अब यहाँ पे जा रहा है जीरा पाउडर, ये भी आधा चम्मच लिया है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह पानी में मसालों को मिक्स करने से क्या होता है, जब कढ़ाई के अंदर हम ये मसाले डालेंगे तो वो जलते नहीं हैं। आपने देखा होगा जब तेल में मसाले डालते हैं तो जल्दी से जलने लगते हैं, तो इससे वो नहीं होगा और इनका कलर और इनका स्वाद बहुत ही ज़्यादा उठ के आएगा। और यहाँ पे मैंने इसका मसाला बनाने के लिए लिया है एक प्याज और कुछ कलियाँ ली हैं मैंने लहसुन की, ये देखिए, और यहाँ दो हरी मिर्ची ली हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। और इन सभी का हमें पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। और यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं जिसको इस तरह से कट कर देंगे और इसका हमें एक पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। उससे पहले ये देखिए इसकी जो साइड है, इसकी जड़ रहती है, उसको हम निकाल लेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब मैंने एक बैगन ले लिया है और इसको अच्छे से धुल लिया है और धुलने के बाद इस तरह से इसको टुकड़ों में कट कर लेंगे। और देखिए इस बैगन के भी मैं यहाँ पे थोड़े से बड़े टुकड़े कट कर रही हूँ, जिससे जब हम इसकी सब्जी बनाएं तो पूरी तरह से बैगन सब्जी के अंदर घुट ना पाए, थोड़े बहुत टुकड़े उसके दिखाई देते रहें। और ये लीजिए सारे बैगन के टुकड़े कट हो गए हैं। और यहाँ पे मैंने ली है एक लोहे की कढ़ाई और उसमें लगाएंगे हम रिफाइंड ऑयल और इसको अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। ये लीजिए रिफाइंड ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है और इसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे यहाँ पे बैगन के कटे हुए टुकड़े और जो आलू हमने कट करके रखा है ना उसको भी हम इसके अंदर डाल देंगे।
तो हमें ये आलू और जो बैगन के टुकड़े हैं इनको अच्छे से भून लेना है हल्का हल्का, जब तक कि आप कह लीजिए आलू हमारा एटी परसेंट पक ना जाए, यानी हल्की सी जब कसर उसमें बाकी रह जाएगी तब हम गैस को बंद कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप किस तरह से इसकी भुनाई हो रही है। तो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसको अच्छे से भून लेना है। और इसको भूनते वक्त ही मैंने यहाँ पे डाला है यहाँ स्वाद अनुसार नमक। इससे जो बैगन है ना बहुत ही अच्छी तरह से भुन जाएंगे और फिर से हम लगातार इसको चलाते रहेंगे और अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बैगन हमारे अच्छे से भुन गए हैं। इसको भूनते हुए लगभग चार से पाँच मिनट मुझे लगे हैं और इसकी अच्छे से भुनाई हो गई है और इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस थोड़ा सा ही टाइम ज़्यादा लगता है, पर खाने में ये जो बैगन की सब्ज़ी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और बैगन को अच्छी तरह से भूनने के बाद मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट के अंदर। उससे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ, हमारा आलू देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। एटी परसेंट तक अच्छे से ये सॉफ्ट है, लेकिन हल्की सी कसर इसके अंदर अभी बाकी है। तो इसको मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। और दोबारा से फिर से मैंने उसी कढ़ाई के अंदर फिर से रिफाइंड ऑयल डाला है। अच्छे से फिर से इसको गर्म हो जाने देंगे और जैसे ये गर्म हो जाएगा, यहाँ पे मैंने डाला है थोड़ी सी हींग, लगभग दो चुटकी के करीब हींग है ये। इसका तड़का बैगन में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पिसा हुआ लहसुन प्याज का पेस्ट जो मैंने पीस के तैयार किया था, इसको डाल देंगे और अच्छे से इसको भून लेना है। तो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें इसे भून लेना है। ये देखिए प्याज और जो हमने मसाला वगैरह इसमें डाला था, मतलब प्याज, हरी मिर्ची और लहसुन अदरक का जो पेस्ट है अच्छे से भुन गया है। इसके बाद हमने जो मसाले घोल के रखे थे वो डाल देंगे इस प्याज लहसुन के पेस्ट के अंदर और एक बार फिर से लगातार चलाते हुए इस मसाले को बढ़िया से भून लेना है। ये देखिए मसाला भी अच्छे से यहाँ पे भुन गया है। इसके बाद मैंने जो टमाटर का पेस्ट बना के तैयार किया था वो डाल देंगे इस मसाले के अंदर और एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से भून लेंगे। मसाले के भुन जाने के बाद इसके अंदर मैं वही आलू और बैगन डाल रही हूँ और इसको डालने के बाद फिर से देखिए अच्छे से भून लेंगे इसको, मतलब मसाले के साथ इसको अच्छे से हमें भून लेना है। और यहाँ पर आप चाहें तो इस वक्त थोड़ा सा पानी आप इसमें लगा सकते हैं। तो वैसे अगर आप इसको इस तरह से चलाते रहेंगे तो थोड़ा बहुत पानी ये जो बैगन है अच्छे से छोड़ेगा। तो अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी लगा दीजिए और नहीं चाहें तो आप इसको इसी तरह से ढक कर छोड़ दीजिए बिल्कुल लो फ्लेम पर लगभग पाँच मिनट के लिए। और इसके बाद हम इसको चेक करेंगे। तो सबसे पहले इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं ढक करके रख देती हूँ।
पाँच मिनट बाद ये देखिए हमारी बैगन आलू की सब्ज़ी कितनी ज़्यादा मतलब अच्छी लग रही है। इसमें कलर भी बहुत ही प्यारा आया है और साथ ही इसने अपना तेल भी छोड़ दिया है। साथ ही इसका जो ग्रेवी है यानी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी है। क्योंकि बैगन ने अपना थोड़ा सा पानी छोड़ दिया है और थोड़ा सा मैं यहाँ पे धनिया पत्ता डाल लूँगी और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो जो हमारा आलू है जो 80 परसेंट तक गल गया था और अभी रह गया था, थोड़ी सी कसर बाकी रह गई थी, वो भी अच्छे से पक गया है, बैगन भी अच्छे से पक गया है और ये हमारी आलू और बैगन की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है, मसालेदार सब्ज़ी। तो देख के ही मुँह में पानी आ रहा है। इसको आप खाइए गर्मा गर्म चावल के साथ, रोटी के साथ, फुलकों के साथ, पूड़ी के साथ, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो इसको फटाफट से मैं निकाल लेती हूँ। उसके पहले आपको दिखा देती हूँ यहाँ आलू, ये देखिए आप, आलू अच्छे से ये गल गया है, ये देखिए बहुत अच्छे से गल गया है और इसके टुकड़े भी साबित हैं। ये जो टुकड़े हैं खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और थोड़ा सा गरम मसाला मैंने इसके ऊपर डाल दिया है, इससे इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी। और आप देख सकते हैं यहाँ जो बैगन के हमने बड़े बड़े पीस डाले थे वो भी अच्छे से अभी तक साबुत दिख रहे होंगे आपको, यानी पूरी तरह से ये सब्जी के अंदर घुटे नहीं हैं, सॉफ्ट नहीं हुआ है। अब इसको निकाल लेते हैं फटाफट। और ये लीजिए एकदम गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मसालेदार यहाँ पे हमारी बैगन आलू की सब्ज़ी बनके तैयार है। यकीन मानिए ये आलू और बैगन की सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहें तो कढ़ाई यूज़ ना करके आप डायरेक्ट कुकर में भी इसी तरह से इसको बना सकते हैं। बैगन और आलू को शुरू में भूनने में फ्रेंड्स लगभग कितना टाइम लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट टाइम हम इसको देंगे, पर ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो ज़रूर से बनाइएगा ये बैगन आलू की मसालेदार सब्ज़ी। जल्द ही मुलाकात होगी आपसे ऐसी नई रेसिपी के साथ। तब तक जुड़े रहिए Vardan Pakwan से। Bye bye everyone.